दोस्तो आज मैं आपको एक ऐसे इंसान की कहानी सुनाने जा रहा हूँ जिसने ना जाने अपने जीवन में कितनी ठोकरे खाई हैं और ना जाने कितनी या सफलता हो का मूद देखा है फिर भी उस बंदे ने कभी हार नहीं मानी जहां कभी वे एक टूर गाइड के रूप में स किसी और की नहीं बलकि चाइना के सबसे वड़ी एकॉमर्स कंपनी अलिबाबा.com के फाउंडर जैक मा की है जैक मा को उनकी स्कूली एजुकेशन से जदादा उनके जीवन के फेलियर्स ने सिखाया आपको जानकर शायद यह हैरानी होगी कि आज के चीन के सबसे अमीर विक तरको आउनकी की विद्याली के मैहित पॉर परिक्षा में दो बार फैल हुए और माध्यक विद्याली की परिक्षा में तीन बार पेल हुए स्कूल के बाद जैकमा ने कॉलेज के लिए अपलाई किया लेकिन कॉलेज के इंट्रेंस एक्जाम में वो तीन बार फेल हुए उन्होंने हारवड विश्विद्यालेव में प्रवेश के लिए दस बार अपलाई किया था लेकिन एक बार भी वे सफल नहीं हो पाए पर आखिर में उन्हें हैंग्जो टीचर इंस्टिटूट में दाखिला मिल गया यहां से सन 1998 में उन्होंने अंग्रेजी बार्षा में की रैजुएशन पूरी की शायद आपको लगेगा कि इतनी बड़ी कंपनी के संस्थापक के लिए गणित तो बहुत यासान विशे होगी पर वास्तविक्ता इससे को सो दूर है अपने कॉलिज में गणित की परिक्षा में उन्होंने एक बार 120 अंक में केवल एक यंक पराप हुआ था खुछ जैक मा कहते हैं कि मैं गणित में अच्छा नहीं हूँ कभी मैनेजमेंट की पढ़ाई भी नहीं की और अब भी अकाउंटिंग रिपोर्ट को पढ़ना नहीं जानता हूँ वालिज के बाद उन्होंने करीब 30 कंपनियों में नौकरी के लिए अपलाई किया और सबी कंपनियों ने उन्होंने रिजेक्ट कर दिया उसके बाद उन्होंने पुलिस की नौकरी के लिए अपलाई किया लेकिन वहाँ भी उन्होंने ये कह कर रिजेक्ट कर दिया कि तुम इस नौकरी के लायक ही नहीं हो और उन्हें यहां भी डिजेक्शन ही मिली फिर उनके शेहर में के एफसी कंपनी ने अपना श्टोर बोला जैक मा ने हार ना मानते हूँ के एफसी में एक मामूली वेटर के लिए अपलाई किया जिसमें गुल 24 लोगों ने KFC में जोब के लिए अपलाई किया था जिसमें से 23 लोगों का सिलेक्शन हो गया सिवाई जैक मा के और ऐसे ही और फिलियर्स के बाद आगे कार उन्हें 800 रुपे प्रतिमा पर एक शिक्षक की नोगरी मिल गई जहां वे विद्यारतों के बीच काफी मशूर हुए बाद में जब उन्होंने एक ट्रांसलेटर के रूप में काम करना शुरू किया तब एक बार उन्हें अमेरिका जाने का मौका मिला वहीं पहली बार से 1995 में वे इंटरनेट की दुनिया से रूपर हुए इंटरनेट को जानने के बास सबसे पहले उन्होंने चीन के बियर की जानकारी देने वाली एक नई वेबसाइट बनाई जिसका ना उन्होंने चाइना पेज रखा बहतर इन्वेस्टमेंट के लिए उन्होंने एक सरकारी निकाय के साथ साज्यधारी की पर सरकारी नोकर शाही ने उन्हें तीरे दीरे उनके सपने पर प्लैन का दम घोटना शुरूप कर दिया जिसके कारण अंत में उन्हें उस सरकारी निकाय से अलग होना ही पड़ा इससे उन्हें एक बहुत बड़ा सबक मिला आखिरकार इन्वेश्मेंट की कमी जैसे कई कारणों से उनके ये प्लैन भी सफल नहीं हो सका चाइना पेज की असफलता के बाद उन्होंने एक बिल्कुली नए प्लैन पर काम करने की सोची और वो प्लैन था एक ऐसी वेबसाइट की स्थाफ न करना जो अलग-अलग बिजनेसे के लिए मार्किट के लिए एक खास पोर्टर प्रदान करे और जहां दुनिया के विबिन जगाओं से इंपोर्टर अपने उत्पादकों को एक लिश्ट बेश्ट कर सके जैक मा ने इस वेबसाइट का नाम रखा अली बाबा पहले पहले अली बाबा में इन्वेस्टमेंट के लिए जैक मा ने सिलिकॉन वेली के और रुप किया जहां उन्हें सिर्फ निराशा ही हाथ लगी यहां तक कि सिलिकॉन वेली में कईयों ने तो उनकी इस परियोजना को एक असफल और घाटे वाला बिजनिस मॉडल करार दिया पर उन्होंने अपने इस सपने को तूटने नहीं दिया और जल्दी वो वक्त भी आया जब दो बड़ी कंपनिया गोल्ड मेंट सैक्स और सौट गयंग ने अलिबावा डॉट कॉम में कुल 25 मिलियन डॉलर का निवेश किया इतने पर भी अलिबावा से कोई प्रॉफिट ना होते देख जैक मा और उनकी टीम ने 2003 में ताव वाव नाम से एक वेबसाइट बनाई जिस पर समानों की निलामी फिरी थी इस वेबसाइट के निर्मान सबसे बड़ी ए-कॉमर्स कंपनी इबे को बचारने के लिए किया गया था जिसका पहले से ही चीन के निलामी बजार में सबसे जादा शेयर था ताव वाव पर फिरी सेवा परदान करने की वज़ा से अलिबाव पर बहुत अधिक आर्थिक दवाव बनने लगा इस दवाव को कम करने के लिए जैकमा और उनकी टीम कई अधिरिक्त वैल्यू एडिट सेवाए उबलक्त कराने लगी जैसे कस्टम वैब पे पांच वर्चों में इबे को चीन के बजार से अपने कदम पीज़े घीचने पड़े खुद से कहीं जादा बड़े प्रतिद्वंदी से भिलने में तो जैसे जैकमा को एक अलगी आनन्द प्राप्त होता था इबे से अपनी लड़ाई के बारे में जैकमा कहते हैं अगर इबे समंदर की शार गये तो हम अलीबाबा और तावबाओ नदी के मगरमच हैं इसके बाद इस कंपनी ने कई उतार चड़ाओ दे के एक समय तो ऐसा भी आया जब ये कंपनी दिवालिया बनने से केवल 18 मही नहीं दूर थी पर जैकमा के द्रियंट सहकल्प और बहतरीन स्टेटिजीज की बदोलत अलिबाबा डॉट कॉम ना सिर्फ उस संकट से उबर पाई बलकि बहुत ही जल्द सफलता के एक नई शिकर पर पहुँच गई 2013 में 10 लाग परोड उपे के आईपियो के साथ यूएस मार्केट में सबसे बड़ी आईपियो वाली कंपनी बनकर उबरी है कुछ जैकमा की संपत्ती 23 बिलियन डॉलर से भी ज़ादा है दोस्तो इस सफलता का कारण है कुछ जैकमा की काबिलियत और कभी हार ना मानने वाली जित जिसे कुछ उन्हें के शब्दों में समझा जा सकता है जिसका इस्तमाल उन्हें अपनी टीम को प्रोसाइट करने के लिए किया था हम सफल होकर रहेंगे क्योंकि हम कभी हार नहीं मानते दोस्तो जैकमा की स्टोरी से हमें पता चल गया है कि अगर हम किसी भी काम को नेवर गीव अप एटिटूट के साथ और कुद पर विश्वास रखकर करते हैं तो हमें सकसेश जरूर मिलेगी और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो ही से लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें मैं मिलता हूँ आपसे नेक्ट वीडियो में जै हिंद जै भारत